महा भारत कथा कथा है पुर्शार्थ की ये स्वार्थ की परिमार्थ की सार्थी जिसके बने श्री कृष्ण भारत पार्थ की शब्त दिखोशित हुआ जब सत्यसार्थत सर्वथा नमस्कार बहुत स्वागत है आपके साथ मैं हूँ देवाशीश कुमार और आप इस फ़क देख रहे हैं फॉस्ट विहार ज़ारखन नेता प्रतिपक्ष तेजस्पी यादव अपने ट्विट के लिए हमेशा ज़ाने जाते हैं हाला कि नेता प्रतिपक्ष अब पटना पहुँच चुके हैं पटना पहुचने से पहले वो लगातार अपने दो दिवस्य कारिक्रम के तहद जारखन की राजधानी राच्यु में थे अपने संगठन और अपने पार्टी की मजबूती को प्रदान करने के लिए वो अपने नेताओं से मिले वहाँ पर उन्होंने किस तरह से आरजेडी को और मजबूती प्रदान करनी है इसको लेकर के बैटके की हाला कि तेजस्पी आदब ने कहा है कि महिने के किसी भी तारीक को और खास करके सनिवार और अविवार को और जारखन बे रहेंगे और अपनी पार्टी को मजबूती प्रदान करेंगे लेकिन उसी बीच तेजस्पी आदब ने ट्विट किया ट्विट क्या किया है यह हम आपको बता देते हैं तरसल तेजस्वी आदब में एक वीडियो शेयर किया है जिसमें एक मुस्लिम जो आदमी है वो महाभारत की कथाएं कह रहा है तो इस तस्वीर को ट्विट करते हुए लिखा है कि हमारे भारत की संस्कृति यही है लेकिन हम ऐसा होने दे तब ना यहनि कि तेजस्वी आदब ने साफ कहा है कि जिस तरह से भारत में धर्म, संप्रदाय और आस्था सब एक है हम सब लोग मिलकर के रहते हैं लेकिन भारत की जो सरकार है यहनि कि तेजस्वी आदब ने इस ट्विट के जरिये भी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी पर सीधा निसाना साधा है तेजस्वी आदब ने निसाना साथते हुए अपने शब्दों में कहा है कि भारत में कोई कई लोग जो हैं ऐसा होने देना नहीं चाहते हैं भारत में जिस तरह से हम लोगों में एकता है, अखंडता है पुर्शार्थ की ये स्वार्थ की परिमार्थ की सार्थी जिसके बने श्री कृष्ण भारत पार्थ की शब्द तिखोषित हुआ जब सत्यसार्थक सर्वथाम शब्द तिखोषित हुआ यदा यदाहि धर्मस्य गला निर्भवति भारत अभ्युत्वानम धर्मस्य तो आपने देखा कि नेता प्रदिपक्ष तजस्वी आदब ने एक मुस्लिम जो आदमी है उस कर्ट्रेट से किया है जो अगल बगल वाले आदमियों को महा भारत का जो गीत है उसको सुना रहा है तो तमाम राज़िती खबरों के लिए आप बने रिये फर्स्ट प्यार चार गंड के साथ मुझे दीजिए इसाज़त नमस्कार